sabudana ki khicdi व्रत में बहुत टेस्टी लगती है और ये व्रत वाले लोगों के लिए बहुत अच्छी होती है, इससे वो चटपटा भी खा सकते हैं। तो इसको बनाना सीखते हैं, चलिए जल्दी से। बहुत आसान है। सबसे पहले हमें sabudana ओवरनाइट गला के रख लेना है। देखिए मैंने ओवरनाइट गला के निकाल लिया है इसे। नॉर्मल पानी में रख दीजिएगा और फिर उसके बाद कुछ मसाले लेने हैं। थोड़ा सा जिंजर यानी कि अदरक कटा हुआ, फिर थोड़ी सी हरी मिर्ची कटी हुई और यहाँ पे डेढ़ दो टमाटर हैं और यहाँ पे एक बड़ा आलू कटा हुआ पतला पतला बारीक बारीक। तो जो sabudana ki khicdi होती है वो खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो इसके लिए हम इसको मूंगफली भी ले रहे हैं साथ में। मूंगफली से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। आप चाहें तो कुछ चीज़ें और डाल सकते हैं जो आप चाहें, व्रत वाली होनी चाहिए पर, क्योंकि आप व्रत के लिए बना रहे हैं इसे ऑब्वियसली। तो सबसे पहले एक कढ़ाई चढ़ा लेते हैं। जो sabudana ki khicdi है वो आपको व्रत में भी पोहे जैसा टेस्ट देती है, कुछ कुछ बिल्कुल कुछ कुछ वैसा ही सामान होता है इसमें। तो सबसे पहले दो बड़े चम्मच इसमें घी डाल देते हैं, क्योंकि वो सारा सामान पकाना भी है हमें। और घी डालने के बाद घी को होने देंगे अच्छे तरीके से गर्म। आप चाहें तो इसमें जीरा ऐड कर सकते हैं, ऐसा कहते हैं व्रत में जीरा खाते हैं, पर मैं व्रत में जीरा ऐड नहीं करती हूँ, सो मैं जीरा ऐड नहीं करूँगी। पर ऐसा कहते हैं व्रत में जीरा खा लेते हैं और लाल मिर्ची भी, तो आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे मूँगफली ऐड कर लेती हूँ सबसे पहले। तो इनको थोड़ी स्लो गैस पे ही पकाएंगे, जिससे कि जले ना। अगर ये जल जाएंगी तो फिर कड़वा कड़वा टेस्ट आएगा हमारे sabudana ki khicdi में। तो अब इनको अच्छी तरीके से चला लेते हैं स्लो गैस पे। तो ये मूंगफली हमारी हो चुकी है हल्की हल्की फ्राई। देखिए इनका कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो अब उनको निकालने के बाद सबसे पहले ऐड कर देते हैं अपना अदरक जो हमने बारीक काट के रखा था, यानी कि हमारा जिंजर। तो ये मैंने बहुत छोटा सा पीस लिया था बस इसका, यानी कि एक चम्मच जिंजर काटा है मैंने। तो इसको थोड़ा सा हो जाने देते हैं गोल्डन ब्राउन। उसके बाद इसमें ऐड कर देते हैं अपनी हरी मिर्ची। मैं नहीं मानती हूँ कि व्रत में लाल मिर्ची खानी चाहिए, अगर आप मानते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, पर मैं हरी मिर्ची यूज़ करती हूँ। तो हरी मिर्ची और जिंजर को थोड़ा सा पक जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपने अगला इंग्रेडिएंट। तो ये देखिए पक चुकी हैं, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, फिर जलने का टेस्ट आए। अब इसमें ऐड कर देते हैं हम अपने आलू, क्योंकि आलू पकने में थोड़ा टाइम लेते हैं, इसलिए मैंने छोटे-छोटे काटे हैं। आप बड़े-बड़े काटेंगे तो आपके आलू नहीं पक पाएंगे, इसलिए आप भी छोटे-छोटे ही काटिएगा। अब इनको जिस तरीके से कर देते हैं मिक्स इसके साथ और इसको पकाते हैं थोड़ी देर आराम से। तो आलू पकने के बाद हम इसमें अपने टमाटर ऐड कर देंगे। आप देखिए आलू काफ़ी हद तक पक चुके हैं, मैंने इन्हें काट के देखा तो ये कट भी रहे हैं। बाकी कुछ चावल के साथ और टमाटर के साथ भी पक जाएंगे। तो अब इसमें ऐड कर देते हैं अपना अगला इंग्रेडिएंट टमाटर।
क्योंकि इसमें सिर्फ टमाटर, आलू और मूंगफली ही डलती हैं sabudana ki khicdi में, तो आप इन्हें जितना चाहें उतनी मात्रा में डाल सकते हैं। तो इसको अच्छी तरीके से कर लेते हैं मिक्स। अगर आप मूंगफली ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें मूंगफली ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा, आलू पसंद करते हैं तो आलू ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा। इसको थोड़ी देर अच्छे से चला लेंगे पहले, इसके बाद इसे थोड़ी देर ढक के भी पका लेंगे, जिससे कि जो है ये जल्दी पक जाएगा, क्योंकि इसमें आलू है तो आलू स्टीम से जल्दी पक जाते हैं। तो इसको पका लेते हैं। तो अब हमने इसे चला लिया, अब इसमें नमक ऐड कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे सादा नमक ऐड कर रही हूँ, आप भी सादा नमक ऐड कीजिएगा क्योंकि व्रत में सादा नमक ही खाया जाता है। हम नमकीन बना रहे हैं इसलिए नमक ऐड कर रहे हैं वैसे। तो इसमें इसको अच्छे तरीके से करेंगे मिक्स और उसके बाद फिर इसे पकाएंगे थोड़ी देर। हमारा मसाला यानी कि आलू, टमाटर ये सब अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब इसमें ऐड कर देते हैं अपना sabudana जो हमने ओवरनाइट गला के रख दिया था। तो ये देखिए, इसको अच्छे तरीके से पहले निकाल लेते हैं और अब कर देते हैं इसमें मिक्स। ज़्यादा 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 मिक्स करेंगे तो फिर ये बेकार हो जाएगा, यानी कि आप समझ सकते हैं ये चिपकने लग जाएगा sabudana, इसलिए ज़्यादा नहीं चलाना है, थोड़ा सा चलाना है बस मिक्स करने के लिए। और उसके बाद बस थोड़ी देर पकाना है और फिर गैस ऑफ कर देनी है। तो ये देखिए, इसमें कुछ ज़्यादा अच्छा कलर नहीं आता है। आप जैसा देखा था आपने स्टार्टिंग में ऐसा ही कलर आएगा इसमें, क्योंकि हम इसमें कलर के लिए कुछ ऐड तो कर नहीं रहे हैं, जो टमाटर और आलू हैं उनसे ही कुछ कलर इसमें आता है। तो ये देखिए, इसको कर लिया अच्छी तरीके से हमने मिक्स। आप देख सकते हैं हमारी जो sabudana ki khicdi है ये कितनी अच्छी लग रही है दिखने में, और ये बनाने में भी बहुत आसान होती है। अब देखिए ना, इसमें करना ही क्या था, सिर्फ रात में उसे गलाना था sabudana को और ये दो तीन चीज़ें पकानी थी। कितनी आसान है और टेस्टी की टेस्टी भी लगती है व्रत में। अगर आप व्रत का खाना खाते खाते बोर हो जाएं तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत अच्छी लगने वाली है। और I hope आपको वीडियो अच्छी भी लगी होगी। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं मैं आपके लिए अगली recipe किसके लिए लेके आऊँ। तो ये देखिए, हमारी sabudana khicdi हो चुकी है तैयार। इसे दो तीन मिनट गैस पे पकाएंगे हम, क्योंकि जिससे जो sabudana में थोड़ा बहुत पानी बचा हो वो जल जाए यहाँ पे, क्योंकि खिचड़ी बना रहे हैं तो नमकीन से बनेगी, पानी अगर रह जाएगा तो फिर इसमें अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो अब इसमें ऐड कर लेंगे अपनी मूंगफली जो हमने रखी थी फ्राई करके। तो अब इनको कर लेंगे अच्छे तरीके से मिक्स मूंगफलियों को इनके साथ। हमारा जो यहाँ पे sabudana khicdi है तैयार हो चुकी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और इन्जॉय कीजिए इसे अपनी फैमिली के साथ। Bye bye.